आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello friends, हमारा जो क्वेश्चन है उसमें बोला गया है कि अगर P और Q represented by complex number z1 and z2 है, ठीक है, तो इस तरह से है कि ये 1 by z2 plus 1 by z1 ये होल मॉड ये इक्वल है 1 बाई z2 माइनस में 1 बाई z1 इसके मॉड के बराबर है। तो हमसे पूछा गया है कि सरकम सेंटर ऑफ OPQ, जहाँ पर O क्या है, origin है, क्या होगा, ये अपने पास ऑप्शंस भी हैं, ठीक है। तो अगर मैं कोऑर्डिनेट एक्सिस या आर्गुमेंट प्लेन इसका ड्रॉ करूँ तो वो कैसा होगा, वो कुछ इस तरह से होगा, ठीक है। origin हमारा होगा कहाँ, यहाँ पर कहीं जीरो कमा जीरो, ठीक है। और z1 z2 मैं मान लेता हूँ कि भाई ये z1 होगा और ये मैं मान लेता हूँ कि ये z2 होगा, ठीक है। तो इन तीनों को मिलाता हुआ अपना सर्कल जाएगा, ठीक है। तो चलो सरकम सेंटर क्या होता है, सरकम सेंटर में लाना ना, सरकम सेंटर होता है कि इनसे मिलता हुआ एक सर्कल जाएगा, ठीक है, और उसका जो सेंटर होगा वो हमको बताना है, सरकम सेंटर वही होगा, ठीक है। चलो तो ये अपना मैं मान लिया कि एक सर्कल इनसे मिलाता हुआ ऐसे जा रहा है, ठीक है। चलो तो z1 and z2 को भी मैं मिला देता हूँ, तो z1 and z2 को भी मैंने मिला दिया, ठीक है। चलो अब देखो मैं क्या करता हूँ कि इनको सॉल्व करने की कोशिश करता हूँ और देखता हूँ कि इससे क्या प्रॉपर्टी आती है, ठीक है। तो देखो मेरा क्या गिवन है, मेरा गिवन है वन बाई जेड टू और प्लस में वन बाई जेड वन और इसका मॉड ये इक्वल है वन बाई जेड टू और माइनस में वन बाई जेड वन और इसके मॉड के, ठीक है। तो मैं इसको सॉल्व करने की कोशिश करता हूँ। तो यहाँ से मैं बोल सकता हूँ कि भाई z1 और प्लस में z2 और डिवाइडेड बाई z1 और z2 इसका मॉड ये इक्वल होगा किसके, z1 माइनस में z2 और डिवाइडेड बाई z1 और z2, ठीक है, इसके इक्वल होगा, ठीक है। चलो तो यहाँ से मैं देखो मुझे पता है कि अगर कोई complex number है z1 और डिवाइडेड बाई मान लो z2 है और इसमें होल में ऐसे मॉड लगा हुआ है, तो मैं इसको z1 divided by z2 individual mod लगा सकता हूँ, ठीक है। चलो तो यहाँ से मैं बोल सकता हूँ कि z1 और प्लस में z2 इनका मॉड और डिवाइडेड बाई ये, ये देखो मल्टीप्लिकेशन में है तो इनको भी मैं इंडिविजुअली मॉड में लिख सकता हूँ। तो ये मॉड ऑफ z1 और इन टू में मॉड ऑफ z2 लिख सकता हूँ और ये इक्वल होगा मेरा माइन z1 माइनस में z2 और इसके मॉड और डिवाइडेड बाई z1 का मॉड और z2 के मॉड, ठीक है। तो ये दोनों तो ख़त्म, ठीक है। बचे क्या मेरे पास, मेरे पास बचा है z1 और प्लस में z2, ठीक है, और ये मॉड और ये इक्वल होगा z1 और माइनस में z2 मॉड के, ठीक है। मैं क्या करता हूँ कि दोनों को स्क्वायर कर देता हूँ, ये लो स्क्वायर कर दिया। अब स्क्वायर करने से फ़ायदा क्या होता है, देखो z1 और z1 बार अगर मैं निकालता हूँ तो ये आता है मॉड ऑफ z1 का होल स्क्वायर आता है, ठीक है। तो इस प्रॉपर्टी का यूज करते हुए मैं यहाँ पर करूँगा कि ये मैं पूरा को मैं मान रहा हूँ कि अगर मान लो अगर z होता है, एक COMPLEX NUMBER होता, तो z इंटू जेड बार क्या होता, उसके मॉड का स्क्वायर होता। तो मतलब कि z1 और प्लस में z2 और इंटू में z1 प्लस z2 ये होल बार ये इक्वल होगा इसके, ठीक है। इसी तरह इधर भी z1 माइनस में z2, ठीक है, और z1 और माइनस में z2 और इसका होल बार ये इसके इक्वल होगा, ठीक है। अब हम ये भी जानते हैं कि अगर ये z1 और प्लस में z2 बार इसे होल बार में लिखा हो तो इसको मैं z1 बार और प्लस में z2 बार भी लिख सकता हूँ, ठीक है। तो इसके अनुसार मैं ये लिख लेता हूँ z1 और प्लस में z2, ठीक है, और यहाँ पर होगा z1 और प्लस में z2, ये दोनों क्या होगा, बार में होगा, ठीक है। और ये इक्वल होगा z1 और माइनस में z2 और इधर होगा z1 बार और माइनस में z2 बार, ठीक है। अब मल्टीप्लिकेशन मैं कर देता हूँ, तो ये देखो ये हो जाएगा z1 और z1 बार, ठीक है, इसका दोनों में कर रहा हूँ, और प्लस में z1, z1 और z2 बार, ठीक है। अब इसका मैं करूँगा अगर तो ये आएगा z2 z1 बार और प्लस में z2 into z2 बार, ये इक्वल आएगा, इसको मैं दोनों से मल्टीप्लिकेशन करूँगा तो ये आएगा z1 और z1 बार और माइनस में आएगा z1 और z2 बार, और इसका मल्टीप्लिकेशन दोनों में करूँगा तो माइनस में z2 और z1 बार आएगा, ठीक है, और माइनस माइनस प्लस हो जाएगा z2 और z2 बार आएगा, ठीक है। तो देखो ये, ये गया, ठीक है, और ये और ये भी गया, और ये z1 z2 बार और z1 z2 बार इधर लेके आऊँगा तो टू टाइम्स हो जाएगा z2 z1 बार, और यहाँ पे z2 z1 बार है, इधर लेके आऊँगा तो टू टाइम्स हो जाएगा। इसका मतलब कि ये हो गया है two times of z1 z2 बार और प्लस में z2 और z1 बार, ठीक है। और ये होगा, इधर कुछ नहीं बचेगा, जीरो के इक्वल होगा। इसका मतलब कि z1 और z2 बार और प्लस में z2 और z1 बार ये इक्वल होगा किसके, जीरो के, ठीक है। तो यहाँ से मैं बोल सकता हूँ क्या, देखो ये होगा z1 और z2 बार ये इक्वल हो जाएगा किसके, माइनस में z2 और z1 बार, ठीक है। तो अगर मैं z1 बाई z2 करूँ, z1 बाई z2, तो ये क्या आएगा, ये माइनस में आएगा z1 डिवाइडेड बाई z2 और ये बार में, ठीक है। इसको मैं इधर लेके आ गया और ये z2 को इधर लेके आ गया, तो इसको मैं इस, इस तरह से भी लिख सकता हूँ कि z1 डिवाइडेड बाई z2 और इसके होल में बार, ठीक है, और इसको मैं इधर लेके आता हूँ तो ये हो जाएगा z1 बाई में z2 और प्लस में z1 डिवाइडेड बाई z2 और ये होल बार, ये इक्वल होगा किसके, ज़ीरो के। तो इसका मतलब देखो ये एक complex number z plus z bar type का है, ठीक है, और इक्वल टू ज़ीरो है। और z प्लस जेड बार क्या होता है, ये two times of real part of z होता है, तो ये इक्वल है ज़ीरो के। इसका मतलब रियल पार्ट ऑफ z जो है वो ज़ीरो है। इसका मतलब कि ये z one by z two का रियल पार्ट जो है वो क्या है, ज़ीरो है। इसका मतलब ये z one by z two, z one by z two ये अपना प्योरली इमेजिनरी नंबर है, ठीक है, प्योरली इमेजिनरी नंबर है। इसका मतलब प्योरली अगर इमेजिनरी नंबर होते हैं तो उसका जो आर्गुमेंट होता है वो कितना होता है, वो होता है अपना पाई बाई टू होता है, ठीक है, वो अपना होता है कितना, पाई बाई टू के, ठीक है। तो ये आर्गुमेंट होगा, ठीक है, ये इक्वल नहीं होगा, ये आर्गुमेंट के इक्वल होगा। तो मैं वो लिख देता हूँ डायरेक्ट कि argument of, argument of z one और डिवाइडेड बाई जेड टू ये होगा किसके, पाई बाई टू के, ठीक है। इसका मतलब क्या होता है कि आर्गुमेंट ऑफ जेड वन और माइनस में आर्गुमेंट ऑफ जेड टू ये होगा किसके, पाई बाई टू के, समझ रहे हैं। ये अपना जो ये प्रॉपर्टी होती है अपने आर्गुमेंट की कि आर्गुमेंट ऑफ अगर मैं z one by z two लिखा हूँ तो इसको मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ, आर्गुमेंट ऑफ जेड वन और माइनस में आर्गुमेंट ऑफ जेड टू भी लिख सकता हूँ, ठीक है। तो उसके अनुसार ये हो गया। और ये क्या होता है, दो आर्गुमेंट के बीच का डिफरेंस है, इसका मतलब दोनों के बीच का क्या है, एंगल है। इसका मतलब कि angle between, angle between z one and z two ये कितना है, पाई बाई टू है, ठीक है। चलो तो Z one and Z two के बीच का एंगल क्या होगा, ये देखो मैं origin से मिला देता हूँ इसको, ये हमने origin से इसको मिला दिया, ठीक है, और इसको भी मिला दिया। तो z1 और z2 के बीच का एंगल ये है अपना, ठीक है। तो ये एंगल अपना कितना है, 90 डिग्री है, ठीक है। तो ये अपना क्या है, एक राइट एंगल ट्रायंगल बन गया, और ये अपना सर्कल है अंदर में। तो राइट एंगल ट्रायंगल का जो सरकम सेंटर होता है वो क्या होता है, इन दोनों, ये जो हाइपोटेनियस है उसका मिड पॉइंट होता है, ठीक है। तो हाइपोटेनियस कहाँ पर है, ये z1 और z2 है, इसका मिड पॉइंट पर होगा। तो मिड पॉइंट क्या होगा, यहाँ से, यहाँ से जो मिड पॉइंट होगा वो क्या आएगा, वो आएगा z1 और प्लस में z2 डिवाइडेड बाई टू, यही होता है मिड पॉइंट। तो इसका मतलब कि सरकम सेंटर भी क्या होगा, यही होगा। तो यहाँ से मैं बोल सकता हूँ कि इसका जो सरकम सेंटर है, सरकम सेंटर वो होगा मेरा z1 और प्लस में z2 डिवाइडेड बाई टू के इक्वल है, ठीक है। तो हमारा आंसर कौन सा होगा, ऑप्शन नंबर थर्ड होगा। होप आपको समझ में आया होगा। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।